नमस्कार, मैं हूं आचार्य सतीश अवस्थी। बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने प्रोग्राम में लव विद एस्ट्रोलॉजी में। हर बार की तरह विश्लेषण और रिसर्च में ज्योतिषीय आधार पर ग्रह नक्षत्रों को पूरा कंसीडर करते हुए मैं फिर से हाजिर हूं आपके अपनी लव लाइफ, मैरिज लाइफ, पारिवारिक लाइफ और खुशहाल लाइफ के लिए नई चीज़ों को लेकर के। आशा करता हूं कि आपको हमारी चीज़ें समझ में आती हैं। मैं पूरा का पूरा प्रयत्न करता हूं कि जो भी रिसर्च है वो बिल्कुल विमुक्त कंठ से, स्पष्टता से आपके साथ साझा करूं। आज बदलते दौर में सब कुछ बदल रहा है। आज चलते चलते हम लोग बहुत दूर निकल पड़े हैं। खुद को भूल जाना क्या परिवर्तन का नाम है? क्या सच में अपनी वास्तविकता को भूल जाना उन्नति है? या उन्नति की तरफ भागने के लिए स्वयं को भूलना जरूरी है? अपनी पहचान, अपना व्यक्तित्व, यहां तक कि आपकी अस्मिता, आपकी निजता, इतना ना होना चाहिए था। हम शायद उससे भी ज्यादा दूर निकल आए। एक उर्दू की कहावत है, हमने बहुत बार बोली होगी और आपने हर बार सुना होगा। उसी कहावत को नए दृष्टि से समझने की कोशिश करना आज। खुदी को कर बुलंद इतना, खुदी को कर बुलंद इतना, कितना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बताना जरा तेरी रजा क्या है, तुम क्या चाहते हो? हम्म? ये ठीक था, ये अच्छा था, ये बेहतर था, पर ये क्या होने लगा कि हम किसी को पाने के लिए, हम किसी के होने के लिए, हम अपने आप को बहुत नीचे गिरा रहे हैं। ये ठीक नहीं है। संपन्नता के लिए, धन के लिए, उन्नति के लिए, कुछ बहुत बड़ा कर लेने के लिए कहीं हम दिशा गलत तो नहीं पकड़ रहे। क्यों? क्योंकि जब अधिक लोभ होता है, जब अधिक ज्यादा प्रलोभन दिखता है, कोई ऐसी चीज दिख रही हो जो हो ही नहीं सकती, अगर ऐसा कुछ दिखाई पड़ने लगे तो समझना कि ये गलत है। लोभात पापस्य कारणम, लोभ हमेशा पाप का गुरु है। हम्म, जब जब लोभ बढ़ेगा तब तब गलत होगा और तब आप नीचे गिरोगे। एक बहुत टाइम पहले अगर आपको याद होगा, एक कंपनी आई थी, नाम था स्पीक एशिया। दस हजार रुपया दीजिए, तीन हजार रुपये वो हर महीने आपको वापस करेंगे और जीवन भर वापस करेंगे। यानी तीन से चार महीने में आपके पैसे तो वापस और फिर तो लाइफ टाइम आपके वाह वाह। अब इसमें हुआ क्या कि वो उन्होंने आपके अपने लोभ को इतना इतना ज्यादा वार्म किया, इतना हॉट किया कि लोगों ने हजार हजार खाते खुलवा दिए इस तरह के। और जो भी पैसा आता उसमें थोड़े पैसे और डाल के जमा करते कि भैया एक और खाता हमारा खोल दो, उसमें भी दस में तीन आएगा। ऐसा करने की वजह से वो कभी पैसा रख नहीं पाते। हमेशा सपोज करो कि दस हजार का तीन हजार आया, उसमें सात हजार डाल के दे आए। बहुत पेशेंस रखा तो दो बार आए, अगला महीना जैसे आया बोले आ तो रहा यार छह हजार आए, चार और डालो, अगली बार से छह आएंगे हर महीने। किसी भी तरह से खींच तान के तीन महीने फिर रोका, बोले छह छह आ तो रहे हैं, अट्ठारह हजार पड़ा है तो दो हजार डाल करके फिर दे दो यार, एक आईडी और बढ़ जाएगी। हमारे कितने जानने वालों को हमने मना किया, बोले नहीं गुरुजी पैसा आता है, ये मार्केटिंग है, आप नहीं समझोगे। एक एक हजार खाते खुलवाए लोगों ने। जानने वाले तो ये कहते हैं कि बीस बीस पचास पचास हजार भी खाते खुले एक एक आदमी के। जरा जोड़ना कितने पैसे होते हैं दस हजार के हिसाब से। उस कंपनी ने कभी किसी को पैसे रखने ही नहीं दिए, इतना लालच बढ़ा दिया। लालच लोभ हमेशा नुकसान पहुंचाता है, ये कहने की कोशिश कर रहा हूं। अब वही लोभ और लालच तुम अपने रिश्तों में भी करते हो कभी-कभी। क्या लालच होता है? अतिशय सौंदर्यता आपको हमेशा गिरा देती है। कभी बहुत सुंदर लड़का लड़की को कम, कमजोर कर देता है, कभी बहुत सुंदर लड़की लड़के को कमजोर कर देती है। अब होता यूं है कि सामने वाले को क्या लगता है कि मैं तो प्रेम कर रहा हूं, पर उसके सबकॉन्शियस माइंड में प्रेम कर क्यों रहे हो भाई? क्योंकि ये बहुत सुंदर है। लोभ है ना, लालच है ना। स्वार्थ लागी करही सब प्रीति, सुर नर मुनि सब कया हरीति, स्वार्थ लागी। स्वार्थ की वजह से ये प्रेम बढ़ रहा है, और एक आध लोगों का नहीं, सुर नर मुनि सबके यह रीति, हर कोई इसी श्रृंखला में बढ़ रहा है। सबकी ये दशा है। हम्म? कहीं आप उस दशा की वजह से कहीं इस तरफ से बढ़ तो नहीं रहे हो। कभी लड़की से, फीमेल से मेल आयु में छोटा है इसलिए वो लोभ बढ़ गया। इंटरनल आपको पता ही नहीं है ये बात। कितनी बार तो लोगों को पता है कि वो लोभ में है, और कितनी बार तो ये मालूम ही नहीं कि लोभ कौन सा अंदर चला गया। क्योंकि लोभ जब अंदर प्रवेश करता है तो बताता नहीं है। कभी-कभी लड़की बहुत छोटी है आयु में, इसलिए लोभ बढ़ गया।
कभी कभी लड़की से लड़का ज्यादा छोटा है, इसलिए लोभ बढ़ गया। कभी सुंदरता की वजह से, कभी आयु की वजह से, कभी धन की वजह से, कभी पद की वजह से, कभी प्रतिष्ठा की वजह से, बड़े सारे कारण हैं जो इन सब चीजों में ज्यादा है। प्रेम वास्तविक वाला, रियल वाला तो बहुत कम है। हाँ, लालच, लोभ, प्रलोभ ज्यादा है। इन सब चीजों से कैसे बचें, आज उस पर बातचीत है। इन सब चीजों से कैसे बच, बच सकते हैं उसका सोल्यूशन बताने की कोशिश कर रहा हूं। पांच प्रकार के कोई भी धान्य, कोई भी अनाज ले लीजिए और अपने ऊपर से उतारकर कबूतरों को खिलाने से ऐसी चीजों से आप बच सकते हो। सात चौराहों की मिट्टी ला करके एक काले कपड़े में बांधकर अपने ऊपर से उतार करके कहीं भी सुनसान जगह में डालने से ऐसी चीजों से आप बहुत ज्यादा अच्छे हद तक बच सकते हो। ऐसी किसी चीज में आप फंसे हुए हो और उससे निकलना चाहते हो, उसे ठीक करना चाहते हो, उसे सुव्यवस्थित करना चाहते हो, तो भी गौशाले की मिट्टी ला करके छोटे गणपति बना करके उनका पूजन अभिषेक कर जल प्रवाह करने से ऐसी चीजों से आप मुक्त हो सकते हो। श्वेतार्क नाम का वृक्ष होता है, उसकी जड़ के गणेश जी ला करके अपने घर में स्थापित करने के पूजा करने से भी ऐसी चीजों से आप बच सकते हो। गुरुपुख्य नक्षत्र में केले की जड़ ला करके उसे हल्दी कुमकुम से बढ़िया से उसका अभिषेक पूजन अनुष्ठान करें और उसे धारण करने से भी ऐसी चीजों से आप बच सकते हैं। कोशिश करिए, अगर ये सब उपाय आप कर सकते हैं तो आपके जीवन में परिवर्तन आएगा। बहुत धन्यवाद हर बार देता हूं आपको, क्योंकि आप हैं तो हम हैं। ईश्वर आपका हमेशा शुभ करे।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप अपने विचार या सवाल कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। आप आचार्य सतीश जी से मिलने के लिए हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero eight zero eight one four two six nine four zero.